नमस्कार, मैं स्वीटी और आप देख रहे हैं the HD news. Action में रहने वाले एक चर्चित आईएएस अधिकारी KK Pathak, जो बिहार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak हैं और चंद्रशेखर, दोनों में फिर से ताना तानी शुरू हो चुका है। लेटरबाजी का दौर चल रहा है और ऐसे में बता दें कि ऐसा लगता है कि क्या इन लोगों की कुंडली में ही एक दूसरे से ताना तानी करने का लिखा हुआ है। दरअसल बता दें कि बीते लगातार जिस तरीके से बिहार में ठंड को देखते हुए Patna DM के द्वारा स्कूलों में छुट्टियों को लेकर एक से आठवीं तक के कक्षा का स्कूल बंद कर दिया गया था। इसको लेकर जब KK Pathak अपनी छुट्टी से अवकाश से वापस लौटे तो इसे रद्द करने के लिए कहा गया। ऐसे में लगातार जिस तरीके से चंद्रशेखर और KK Pathak के बीच लेटरबाजी का दौर चल रहा है और एक दूसरे पर तानातानी है, आमने सामने है और लगातार जिस तरीके से KK Pathak के द्वारा एक के बाद एक एक्शन लिया जा रहा है। इसके बाद बता दें कि आपको जिस तरीके से गैर कानूनी करार दिया, छुट्टी से लौटते ही KK Pathak ने इसे गैर कानूनी करार दिया था और छुट्टी का आदेश वापस लेने का निर्देश दिया था। कड़क कड़क आईएएस पदाधिकारी के रूप में पहचान बना चुके KK Pathak चंद्रशेखर से छत्तीस का आंकड़ा जारी है। लगता है कि चंद्रशेखर के विवाद और उनकी कुंडली में है, लेकिन इस बार उनके आमने सामने प्रोफेसर चंद्रशेखर नहीं बल्कि डॉक्टर चंद्रशेखर हैं। KK Pathak अपने विभागीय मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के साथ टकराव पुरानी बात हो चुकी है। अब पटना के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह और KK Pathak आमने सामने आ गए हैं। मंगलवार से स्कूल खोलने को लेकर शिक्षा विभाग के पत्र का जवाब Patna DM ने नया पत्र भेजकर दिया। दरअसल बढ़ती ठंड को देखते हुए राज्य के कई जिलों में स्कूलों को 20 जनवरी तक बंद कर दिया गया था। इसी बीच 17 जनवरी को KK Pathak ने छुट्टी से लौटकर अपना पदभार ग्रहण कर लिया और चार्ज लेते ही एक्शन में आए। पाठक ने सर्दी के मौसम में स्कूल बंद को गलत करार दिया और सभी जिलों के डीएम और कमिश्नर को चिट्ठी भेजकर निर्देश दिया कि स्कूल खोले जाएं। जिलाधिकारी ने धारा 144 के तहत अपने अधिकार का उपयोग करते हुए ठंड के मौसम में स्कूलों में बनने की घोषणा कर दी थी। KK Pathak ने उन्हें न सिर्फ सीआरपीसी धारा 144 का मतलब समझाया बल्कि तंज कहते हुए ये भी कैसी सर्दी है जो सिर्फ स्कूलों में पड़ती है, बाजार में नहीं। उन्होंने हिदायत दी थी कि स्कूलों में छुट्टियां घोषित करने से पहले शिक्षा विभाग से अनुमति लें। KK Pathak का आदेश जारी होने के बाद नालंदा और पटना में के जिलाधिकारियों ने अपने अपने जिलों में स्कूल बंदी में विस्तार कर दिया। Patna DM Chandrashekhar सिंह ने तेईस जनवरी तक जिले के सभी स्कूलों में क्लास एक से आठवीं तक के कक्षा की पढ़ाई पर रोक लगा दी। KK Pathak इससे नाराज हो गए और माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव ने जिला शिक्षा पदाधिकारी को चिट्ठी भेजकर आदेशित किया गया कि सभी स्कूलों को संचालन सुनिश्चित करें। पत्र में पटना जिलाधिकारी के आदेश को यह कहकर गलत बताया गया कि उन्होंने शिक्षा विभाग से अनुमति नहीं ली थी। इस पर दो आईएएस पदाधिकारी आमने सामने आ गए। न्यूज ऐसे में बता दें कि जिस तरीके से डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने शिक्षा निदेशक के पत्र का उत्तर दूसरे पत्र से दिया है। जवाब से Patna DM ने लिखा है कि अपने अधिकार और कार्य क्षेत्र से वह वाकिफ हैं। क्षेत्र अधिकार के तहत धारा 144 लगाने का अधिकार डीएम को है, जो शिक्षा विभाग के अधिकार क्षेत्र से बाहर है। इसमें शिक्षा विभाग से अनुमति लेने का प्रावधान भी नहीं है। इसे गैर न्यायिक आदेश से ही बदला जा सकता है। शिक्षा विभाग का ताज़ा आदेश कानून के खिलाफ डीएम ने शिक्षा विभाग को नसीहत देते हुए कहा कि इस मामले में विशेषज्ञ से लीगल ओपिनियन ले सकते हैं। Patna DM ने कहा कि कानून मिले अधिकार और शीत लहर लेकर यह फैसला लिया गया है। माना जा रहा है कि Patna DM का रुख इस विवाद को और आगे ले जाएगा। ऐसे में बता दें कि Patna DM डॉक्टर चंद्रशेखर से और KK Pathak के बीच दोनों में आमने सामने है और दोनों के बीच ताना तानी चल रहा है सिर्फ और सिर्फ ठंड की छुट्टियों को लेकर, क्योंकि जिस तरीके से KK Pathak जब अपने अवकाश से आए तब उन्होंने छुट्टियों को गैरकानूनी करते हुए कहा कि सभी स्कूल को संचालित कर दिया जाए। ऐसे में जिस तरीके से KK Pathak के खिलाफ लगातार जो डॉक्टर चंद्रशेखर हैं डीएम, वो भी लेटर लेटर भेजें और कहें कहें कि ये आपके हाथ में नहीं है बल्कि ये डीएम के हाथ में होता है। ऐसे में जिस तरीके से लगातार दोनों में लग रहा है ऐसा कि कुंडली में ही लिखा है KK Pathak का किसी न किसी से ताना तानी करना। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें The HDNews. धन्यवाद।